इस कोर्स को देखने के बाद आप लोग वेबसाइट्स बनाने में प्रयोग की जाने वाली टेक्नोलॉजीज को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सीखेंगे और सफल, सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल वेबसाइट्स बनाना एंड टू एंड मैं आप लोगों को इस कोर्स में सिखाने वाला हूं। ये सारे के सारे वीडियोस मेरे चैनल CodeWithHarry पर फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड किए जाएंगे और मैं सारे के सारे वीडियोस को एक प्लेलिस्ट में ऐड करूंगा, जो कि मैं चाहूंगा आप लोग डिस्क्रिप्शन से जरूर एक्सेस कर लेना और उसको बुकमार्क कर लेना ताकि आप लोग बिल्कुल भी कोई वीडियो को मिस ना करें। ये कोर्स उन सभी लोगों के लिए होने वाला है जो कि कुछ नहीं जानते। जी हाँ, जो लोग Web Development के बारे में बिल्कुल कुछ नहीं जानते हैं और एकदम स्टार्ट करना चाहते हैं, हो सकता है आप लोगों ने प्रोग्रामिंग के बारे में भी कुछ नहीं सुना हो, ये कोर्स उन लोगों के लिए ही होने वाला है। एंड टू एंड एकदम स्टार्टिंग से आप लोगों को सिखाऊंगा। इस कोर्स को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और उसी के साथ साथ नीचे मुझे कमेंट में बताएं कि आप लोग कहाँ से हैं और आप लोग इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं, मुझे लिखकर बताएं ताकि आने वाले टाइम में कुछ भी मुझे देना होगा कोर्स से रिलेटेड, जैसे कि नोट्स या फिर चीट शीट या फिर हो सकता है कि कुछ रिसोर्सेज हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, तो वो सारी की सारी चीज़ें मैं आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई करके दे दूंगा। तो अगर आप लोगों ने अभी तक नीचे कमेंट नहीं किया है तो अपना नाम और आप लोग कहाँ से जरूर कमेंट कर देना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो लोग जो कि ऑलरेडी वेबसाइट्स बना रहे हैं और जो लोग अभी काम कर रहे हैं HTML, JavaScript और CSS में, उन लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग भी इस कोर्स को देखें। स्टार्टिंग में आप लोगों को लग सकता है कि कुछ चीज़ें आप लोगों को आती हैं, बट दो तीन चार वीडियोस के बाद मैं इसको थोड़ा एडवांस लेवल पर धीरे धीरे प्रोग्रेस करूंगा और वहां पर आप लोगों को कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस, कुछ कॉमन मिस्टेक्स जो कि लोगों को यूज़ करनी चाहिए, कुछ नए टूल्स जो कि आ गए हैं जो कि लोग बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं, पुराने ज़माने की टेक्निक्स यूज़ करते हैं, उन सारी चीज़ों को पॉइंट आउट करते हुए मैं आप लोगों को आगे लेकर जाऊंगा। HTML, CSS और JavaScript एकदम कंप्लीट इस कोर्स में सिखाने वाला हूँ। सो आप लोग इस कोर्स को ज़रूर ज्वाइन करें और मैं आप लोगों को भरोसा देना चाहता हूँ कि इस कोर्स को देखने के बाद किसी भी तरह की प्रोफेशनल वेबसाइट आप लोग बना पाएंगे। मेरे पास ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। लोग कहते हैं कि एक एलिमेंट है लेफ्ट में नहीं जा रहा, राइट में फ्लोट हो जाता है, कोई बॉर्डर नहीं लग रहा है किसी चीज़ का। कभी कोई बोलता है कि जो एलिमेंट है वो ऊपर नीचे आ रहा है, एक लाइन में नहीं आ रहा है। कभी आपको ऊपर नीचे चाहिए, एक लाइन में आ जा रहा है। कभी आप चाहते हैं कि एक रो में चार एलिमेंट आए लेकिन जो पांचवा एलिमेंट है, चौथा एलिमेंट है वो नीचे आ जा रहा है। इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा फेस की जाती हैं और इसकी सोर्स सिर्फ एक ही है कि आप लोग को CSS की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो वही अंडरस्टैंडिंग इस कोर्स के थ्रू बिल्डअप करने वाला हूं और आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह आप लोगों को ये प्रॉब्लम कभी जिंदगी में फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो इस कोर्स को आप लोग जरूर ज्वाइन करें, बने रहें मेरे साथ और हम जल्दी इस कोर्स को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि एक वेबसाइट किस तरह काम करती है, एक वेबसाइट में CSS, HTML और JavaScript का क्या रोल है, और उसके बाद वहां से हम लोग इसको आगे लेकर जाएंगे बात को और आगे ले जाकर आप लोगों को समझाऊंगा कि किस तरह आप लोग एक सफल वेबसाइट बना सकते हैं। हम लोग बिल्डअप करेंगे, आईडीई इंस्टॉल करेंगे, सब कुछ करने वाले हैं इस कोर्स में। बने रहना बस आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ।
ऑलराइट गाइस, सो अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि HTML, CSS और JavaScript क्या है और वेबसाइट्स किस तरह काम करती हैं। मेरी इस बात को अगर आप लोगों ने ध्यान से सुन लिया तो आज के बाद कभी आप लोगों को ये समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी कि HTML, CSS, JavaScript किस तरह काम करती हैं एक वेबसाइट को सर्व करने में।
अब यहाँ पर अगर आप लोग आए हैं, ये कोर्स देख रहे हैं और आप लोग वेबसाइट बनाना सीखना चाहते हैं, तो आप लोगों को ये तो मालूम होगा कि किसी भी एक वेबसाइट को बनाने के लिए HTML जो है वो ज़रूरी है। अगर आप एक वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो ये मस्ट है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। लेकिन ये और ये भी उतनी ही ज़रूरी है। और CSS और JavaScript क्या करती हैं? CSS ब्यूटी को ऐड करती है और JavaScript ब्रेन को ऐड करती है। तो हमारी वेबसाइट बन जाती है ब्यूटी विद ब्रेन। अब आप लोग कहेंगे अरे भाई क्या बोल रहे हो ये ब्यूटी विद ब्रेन, तो मैं इस चीज़ को समझाऊंगा बहुत जल्दी। तो यहाँ पर मैं ब्रेन लिख देता हूँ और ये हो गई हमारी ब्यूटी, यानी कि HTML तो मस्ट है, ये तो बॉडी है। अगर बॉडी ही नहीं होगी, शरीर ही नहीं होगा तो क्या कैसे काम चलेगा। फिर उसके बाद खूबसूरती यानी कि कपड़े, मेकअप, वो सब चीज़ें जो होती हैं वो होता है हमारा CSS। फिर JavaScript होता है दिमाग यानी कि ब्रेन, कि क्या आपकी वेबसाइट करती है। नहीं आया समझ में, कोई बात नहीं, हम लोग एक बहुत अच्छी एनालॉजी देखने वाले हैं। यहाँ पर एक कार की एनालॉजी देखने वाले हैं। ये कार आप लोग देख रहे हैं बहुत ही धमाकेदार गाड़ी है। और ये गाड़ी क्या है कि इसमें बॉडी है, तो जब इसको बनाया होगा तो इसकी सबसे पहले मेटालिक बॉडी होगी। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मेटालिक बॉडी, यानी कि इसका शरीर, यानी कि जो भी मेटल से मिलकर बनी हुई है सिर्फ वो खड़ा होगा और इसके अंदर कुछ नहीं होगा, क्योंकि एज अ फर्स्ट स्टेप इसको बनाया होगा, इसके मुखड़े को बनाया होगा, इसके लोहे को बनाया होगा, इसके ऊपर जो यहाँ पर ये शीशे लगे हुए हैं, ये टुकड़े हैं, इन सबको बनाया होगा बिना ये सोचे कि इसके पहियों को क्या डिज़ाइन देना है, इसकी पहियों में कौन सा कलर करना है। उसी के साथ साथ जो डिज़ाइन हमारा यहाँ पर है बना हुआ आगे, जो हेडलाइट में कितनी बड़ी हेडलाइट रखनी है, कितना गोला करना है, इसको कितना दूर रखना है शीशे से, वो सब चीज़ें जो है वो डिज़ाइनिंग में आती हैं। सबसे पहले इसकी बॉडी बनी होगी, एक मेटल का टुकड़ा पूरा लगाकर बनाया होगा और उसके बाद इसमें हमने खूबसूरती ऐड करने के लिए कलर वगैरह ये सब लगाया होगा। तो नंबर दो पे आता है खूबसूरती यानी कि कलर, और उसके बाद आपका डिज़ाइन, जो आपके डिज़ाइंस बने हुए हैं, जो कट किया हुआ है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर डिज़ाइंस लिख देता हूँ। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आपका ये जो व्हील है, इसमें ये जो डिज़ाइन बना हुआ है इस तरह से, जो एक्सटर्नल यहाँ पर मेटल वगैरह लगाया हुआ है, जो भी लगाया हुआ है, एलॉय व्हील्स वगैरह दिए हुए हैं, वो सब, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। और मैं यहाँ पर डेकर्स लिख देता हूँ, यानी कि इसको सजावट का सामान इसमें लगाया गया है ताकि ये और अच्छी दिखे। उसके बाद आता है ब्रेन यानी कि इंजन। तो इंजन यहाँ पर क्या करता है, इंजन मेन काम करता है आपका। अब जो engine along with along with accelerator, brake और क्लच, यानी कि ये सब चीज़ें जो होती हैं वो क्या करती हैं, वो बताती हैं एक वेबसाइट को कि किस तरह चलना है। यहाँ पर वेबसाइट गाड़ी है तो एक गाड़ी को वो बताती हैं कि किस तरह चलना है। बिल्कुल उसी तरह वेबसाइट के अंदर मेटालिक बॉडी है HTML।
और ये जो डिज़ाइन है मेरा कलर वगैरह, ये है मेरी CSS. तो यहाँ पर मैं CSS लिख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मेरा जो इंजन है वो है मेरी जावास्क्रिप्ट, जो कि ब्रेन है। तो आशा करता हूँ कि एनालॉजी आप लोगों को अच्छी लगी होगी, समझ में आ गया होगा कि किस तरह HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट कंट्रीब्यूट करती है। लेकिन सिर्फ इस चीज़ को समझना काफ़ी नहीं है कि किस तरह से एक वेबसाइट में HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का रोल अदा किया जाता है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि एक वेबसाइट काम किस तरह करती है। अब देखो यहाँ पर क्या है, आप लोग देख रहे हैं एक वेब सर्वर, और ये डायग्राम बिगिनर्स को थोड़ा डरावना भी लग सकता है। ये एक वेब सर्वर है, ये एक कंप्यूटर है, ये आप हैं, ये आप हैं, ये क्लाइंट है, ठीक है। तो क्लाइंट ने क्या किया, क्लाइंट ने अपने उबंटू या फिर विंडोज़ या फिर जो भी उसके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है उस कंप्यूटर में उसने एक रिक्वेस्ट भेजी। वो रिक्वेस्ट कुछ इस तरह से दिखाई दे सकती है, W W W dot code with Harry dot com. तो W W W dot code with Harry dot com, ठीक है। उसने कह दिया कि जी देखो मुझे CodeWithHarry dot com दे दो। अब क्या है कि जो CodeWithHarry dot com है वो कोड विद हैरी के सर्वर पर रखी हुई है, या फिर कोई भी वेबसाइट गूगल डॉट कॉम है वो गूगल के सर्वर पर रखी हुई है, जिसका अपना एक आईपी एड्रेस होता है। तो ये जो सर्वर है इसका अपना एक आईपी एड्रेस होता है और इस आईपी एड्रेस पर ये जो वेबसाइट है ये खड़ी हुई है, इसकी फाइल्स रखी हुई हैं, इसका बैकएंड रखा हुआ है। अब बैकएंड किसी भी चीज़ में हो सकता है, बैकएंड आपका पीएचपी में हो सकता है, मैं यहाँ पर ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाहूँगा आप लोगों को। बैकएंड आपका पाइथन में हो सकता है, बैकएंड आपका नोड जेएस हो सकता है, और बिल्कुल भी मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं करूंगा आपको ये सब मालूम हो कि क्या है। हो सकता है आपने इनका नाम भी नहीं सुना होगा, बस इतना समझना है आपको कि ये कुछ बैकएंड्स के नाम मैंने लिखे हैं और ये बैकएंड क्या करते हैं ये भी बताता हूँ। ये बैकएंड कुछ प्रोसेसिंग करते हैं, कुछ कंप्यूटेशन करते हैं, और कंप्यूटेशन का रिजल्ट क्या होता है, कंप्यूटेशन का रिजल्ट होता है HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट। अब ये जो HTML होता है ये मेन बॉडी होती है, इसके अंदर, इसी के अंदर रखा जाता है CSS और जावास्क्रिप्ट को। किस तरह रखा जाता है ये हम आगे बात करेंगे, लेकिन एक लिफाफा समझ लो HTML को, एक बॉडी समझ लो, और इस लिफाफे के अंदर ही डाला डाल के भेजा जाता है CSS और जावास्क्रिप्ट को रैप करके, यानी कि एक बंडल जाता है जिसकी बॉडी HTML होती है और उस बॉडी के अंदर ही कहीं ना कहीं CSS और जावास्क्रिप्ट होती है। इस शरीर को भेजा जाता है एज अ रिस्पॉन्स। किस रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स? CodeWithHarry dot com. ये जो आपने कहा कि मुझे CodeWithHarry dot com दे दो, इसका रिस्पॉन्स यहाँ पर आपके सर्वर ने दिया कि ले लो, ये तीन चीज़ें ले लो। तो ये आपका रिस्पॉन्स आपके वेब सर्वर ने दिया। जिस तरह आप लोग खाना खाने के लिए जाते हैं रेस्टोरेंट में, वहाँ पर आप लोग बोलते हैं कि मुझे एक पनीर बटर मसाला दे दो। क्या होता है उसका रिस्पॉन्स? उसका रिस्पॉन्स ये होता है कि ये लो पनीर बटर मसाला ले लो, खा लो, और रोटी आप मंगाते हैं तो रोटी भी मिल जाती है आपको, आपकी टेबल पे आ जाती है। लेकिन अगर आप लोगों ने आलू गोभी कहा होता तो शायद आपको कुछ और मिलता, आपको पनीर बटर मसाला नहीं मिलता। उसी तरह अगर आप CodeWithHarry dot com slash कुछ और लिखते हैं, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर CodeWithHarry dot com slash about लिख दिया, तो हो सकता है मुझे दूसरा पेज मिले। अगर मैंने CodeWithHarry dot com slash contact लिख दिया तो हो सकता है मुझे दूसरा पेज मिले। तो ये रिक्वेस्ट है, ये रिक्वेस्ट है यहाँ पर हमारी। अब आप कौन से रेस्टोरेंट से रिक्वेस्ट कर रहे हैं वो डोमेन है, कुछ ऐसा समझ लो, ये डोमेन है, यानी कि मैं इस वेबसाइट से CodeWithHarry डॉट कॉम से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ ये, और ये खाली भी हो सकता है। अब हो सकता है कि आप किसी रेस्टोरेंट में जाएँ और आप बोल दें कि कुछ खाने को ला दो, तो वो अपना जो भी डिफ़ॉल्ट खिलाता होगा वो ला कर दे देगा। जस्ट एन एनालॉजी, मैं आपको बस एक एनालॉजी देके समझाना चाहता हूँ। उसी तरह अगर आप लोगों ने CodeWithHarry डॉट कॉम डाला तो होम पेज आ जाएगा, स्लैश अबाउट डाला तो अबाउट का पेज आ जाएगा, स्लैश कॉन्टैक्ट डाला तो कॉन्टैक्ट का पेज आ जाएगा, ऑब्वियसली अगर वो एग्जिस्ट करता है तो। अगर वो एग्जिस्ट नहीं करता है, मान लो आप जाते हैं रेस्टोरेंट में, आप बोलते हैं कि मुझे चाइनीज़ नूडल्स खिला दो, अब वो चाइनीज़ नूडल्स बनाता नहीं है बेचारा, तो कैसे खिलाएगा आपको? वो बोलेगा सर नॉट अवेलेबल. तो नॉट अवेलेबल कहने का तरीका सर्वर का होता है फोर नॉट फोर. सर्वर एक रिस्पॉन्स भेजता है, कहता है नॉट अवेलेबल, नॉट फाउंड, ठीक है। तो इस तरह से जो है क्लाइंट और सर्वर कम्युनिकेट करते हैं एक दूसरे से। क्लाइंट भेजता है सर्वर को रिक्वेस्ट और सर्वर कुछ प्रोसेसिंग करके इनमें से किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करके, किसी भी एक बैकएंड का यूज़ करके वो अपना एक फ्रंट एंड भेजने के लिए तैयार करता है। किसको? क्लाइंट को। तो बैकएंड क्या करता है, ये तीन चीज़ें तैयार करता है, H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट। और वो क्या करता है, वो भेजता है ये चीज़ इनको, अपने क्लाइंट को, जिसने भी रिक्वेस्ट की है वेबसाइट। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरह से वेबसाइट काम करती है। एक बार और फटाक से बताता हूँ कि यहाँ पर एक कंप्यूटर था, यहाँ पर वो क्लाइंट था जिसका एक कंप्यूटर है, उसने बोला CodeWithHarry dot com, CodeWithHarry dot com के सर्वर पर गई रिक्वेस्ट, सर्वर ने प्रोसेसिंग करी। अब इन माई केस मैं पाइथन में यूज़ कर रहा हूँ अभी अपने सर्वर पे, तो पाइथन के थ्रू प्रोसेसिंग हुई, उस प्रोसेसिंग ने तीन चीज़ें जनरेट करी, H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट, जहाँ CSS और जावास्क्रिप्ट HTML के अंदर ही मौजूद थी और वापस मिल गई यहाँ पर आ, इस कंप्यूटर को। अब क्या हुआ, इस कंप्यूटर को H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट जब मिलेगी तो ये वेब ब्राउज़र नाम का एक प्रोग्राम है, कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल्ड होता है, आप लोगों के पास भी होगा। ये वेब ब्राउज़र जो है वो क्या करता है, वेब ब्राउज़र इसको, यानी कि ये जो डॉक्यूमेंट आया है, ये एक डॉक्यूमेंट है, H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट टेक्स्ट है, इसको मैनिपुलेट करके आपको वो दिखाता है जो आपको दिखाई देगा। अब आप अगर CodeWithHarry डॉट कॉम खोलेंगे तो आपको एक वेबसाइट दिखाई देगी जिसमें इमेजेस भी होंगे, कहाँ पे क्या चीज़ आएगी, उन सब चीज़ों को मैनिपुलेट करके डिस्प्ले कराने का काम ब्राउज़र का होता है। और ब्राउज़र रिसीव क्या करता है, यही डॉक्यूमेंट रिसीव करता है, H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट। सो ये है हमारी बेसिक वर्किंग वेबसाइट की। तो अब आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि HTML का क्या रोल है। हालांकि हमने डिस्कस तो कर ही लिया है, बट थोड़ा सा डीप डाइव करते हैं, जल्दी से समझते हैं H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का रोल, और उसके बाद हम लोग कोडिंग करना स्टार्ट करेंगे। HTML की बात कर लेते हैं। यहाँ पर HTML की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और ये एक स्टैंडर्ड है, यानी कि बहुत सारे लोगों ने एग्री किया है कि भाई HTML को यूज़ करेंगे वेबसाइट बनाने के लिए, सब लोग HTML use करना, और सारे ब्राउज़र्स भी जो लोग बनाते हैं वो भी इसी को डिस्प्ले कराएंगे। तो एक स्टैंडर्ड बना दिया, ये एक वेल स्टैंडर्डाइज सिस्टम है। और ये जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया बॉडी होती है वेबसाइट की, आ, ये एक स्टैंडर्ड मार्कअप लैंग्वेज है। इस बात का मतलब यही हुआ कि सारे लोग इसी को यूज़ करेंगे, कोई अपनी नई लैंग्वेज इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता और जो वेब ब्राउज़र्स हैं उनको भी इसी के साथ एडहेयर करना पड़ेगा। अब यहाँ पर HTML सिर्फ बॉडी होती है, सिर्फ मुखड़ा होता है, यानी कि अगर इंसान की बात करूँ तो सिर्फ स्केलेटन, सिर्फ स्केलेटन हड्डियों के साथ, ठीक है। तो अगर स्केलेटन की बात की जाए, मेरी ड्राइंग उतनी अच्छी बन नहीं रही है, बट आप बस यहाँ पर समझ लो स्केलेटन है ये। और यहाँ पर मैंने बहुत अच्छा स्केलेटन नहीं बनाया, लेकिन जो HTML होता है वो एक स्केलेटन ही होता है, ठीक है। और यहाँ पर ये हड्डियाँ हो जाएंगी स्केलेटन की, और ये रिब केज, एनीवेज छोड़ देता हूँ उसको। ये जो स्केलेटन बनाया है ये सिर्फ मुखड़ा है वेबसाइट का, जो कि HTML रिप्रेजेंट करता है। अब अगर मैं आगे बढ़ूँ, CSS के अंदर आ जाऊँ, तो CSS क्या करता है, डिज़ाइन देता है स्केलेटन को। जो स्केलेटन होता है हमारा, उसके अंदर जो स्किन है, स्किन का कलर है, बाल हैं, कपड़े हैं, जिसकी वजह से इंसान अच्छे लगते हैं, वो हमारी CSS है। तो जो कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स होती है वो एक स्टाइल शीट लैंग्वेज है जो कि आपके वेब पेज की, यानी कि जो HTML बॉडी आपने बनाई थी उसकी प्रेजेंटेशन को अच्छा करती है। कौन से एलिमेंट का क्या कलर होना चाहिए, कौन से एलिमेंट का क्या बैकग्राउंड कलर होना चाहिए, कौन सा एलिमेंट लेफ्ट में फ्लोट करेगा, कौन सा एलिमेंट जो है वो टॉप में जाएगा, कौन सा एलिमेंट अपने अंदर कितनी दूरी रखेगा, कितनी मार्जिन रखेगा, कितनी पैडिंग रखेगा, उसका बॉर्डर का कलर क्या होगा, ये सारी चीज़ें CSS तय करता है। और हम देखेंगे आगे इसको किस तरह यूज़ करना है। और ये हमारी वेबसाइट को ब्यूटीफुल और मॉडर्न लुकिंग बनाता है। तो जितने भी एनिमेशंस वगैरह और ये सब चीज़ें आप देखते हैं, ये CSS की मदद से ही आप लोग अचीव कर पाते हैं। अब आ जाते हैं जल्दी से जावास्क्रिप्ट की तरफ, बिना ज़्यादा टाइम को वेस्ट करते हुए। और जावास्क्रिप्ट होती है ब्रेन, यानी कि दिमाग, जो आपका वेबसाइट है उसकी जो ब्रेन है, जो उसकी सोचने की एबिलिटी है, वो कहलाती है जावास्क्रिप्ट। जैसे कि एक इंसान है, अगर वो वाइज डिसीजंस ले रहा है तो वो जावास्क्रिप्ट की वजह से ही वाइज डिसीजंस ले पा रहा है। तो मान लो एक इंसान कह रहा है लेट्स गो देयर, तो वो सोच पा रहा है, यानी कि वो जावास्क्रिप्ट है। अब मैंने आपको इंसान के टर्म्स में HTML और CSS तो बता दी, HTML बॉडी है और जो CSS है वो उसका जो डिज़ाइन है, उसके लुक्स हैं वो है। जावास्क्रिप्ट उसका दिमाग है, उसका ब्रेन है कि कहाँ जाना है, कब जाना है, कैसे जाना है, वो सारी चीज़ें जिस तरह से वो डिसाइड करता है वो है, ठीक है, बढ़िया। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो जावास्क्रिप्ट है उसको सीखेंगे सही से। और जावास्क्रिप्ट में आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर आप घुसेंगे जावास्क्रिप्ट के अंदर तो एक बहुत बड़ी लैंग्वेज है और आप लोगों को थोड़ी मुश्किल पड़ेगी। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि जैसे जैसे आप जा रहे हैं HTML, CSS, JavaScript के अंदर, आपने अगर HTML सीख ली तो ऐसा नहीं है कि आपको HTML 100% सीखनी है। और मैं इस बात को अभी पूरा करूँगा, आधी बात मत सुनना मेरी।
और जावास्क्रिप्ट। मान लो आपने HTML सीख ली, मैं कहूँगा आप HTML अगर आपने 80% भी सीख ली तो दैट इज़ इनफ। CSS अगर आपने 40 टू 60% भी सीख ली दैट इज़ इनफ। मैं बिगिनर्स की बात कर रहा हूँ, जब आप स्टार्ट कर रहे हैं तब। और जावास्क्रिप्ट आप लोगों ने 50 टू 70% सीख ली तो भी दैट इज़ इनफ। और उसके बाद बाकी जो आप सीखेंगे वो आप अपनी प्रैक्टिस से सीखेंगे, वेबसाइट्स बनाकर सीखेंगे। कभी ऐसा मत करना, एक सबसे बड़ी गलती जो बिगिनर्स करते हैं, आप HTML को लेके बैठ गए, आपने पूरा एक डेढ़ साल का टाइम बर्बाद कर दिया, आपने कहा मैं HTML परफेक्ट करूँगा। आप CSS को लेके बैठ गए, आप पूरी सब कुछ सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ याद करने लग गए और उसको लेके बैठ गए, और आपने जावास्क्रिप्ट को छुआ भी नहीं, आपको पता भी नहीं है जावास्क्रिप्ट के जे में क्या होता है और एस में क्या होता है, कैसे किस तरह ये सब चीज़ें काम करती हैं, जावास्क्रिप्ट की स्पेलिंग नहीं मालूम आप लोगों को। ऐसा नहीं करना है। ऐसा करेंगे तो आप काफ़ी टाइम खो बैठेंगे और बिल्कुल भी आप रिलेट नहीं कर पाएंगे कि इन तीनों को किस तरह एक साथ यूज़ करना है। अगर आप लोग रिलेट करना चाहते हैं और समझना चाहते हैं चीज़ों को सही से, तो इन तीनों को साइमल्टेनियसली पढ़ना है और वेबसाइट्स बना बना कर सीखना है, और वही मैं इस कोर्स के थ्रू आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। तो जो जावास्क्रिप्ट है वो एक high level dynamic interpreted programming language है, और डायनामिक का मतलब मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को, अभी आप इसको छोड़ दो। और ये क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सर्वर साइड पे जावास्क्रिप्ट यूज़ हो सकती है, लेकिन ये क्लाइंट साइड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो अगर मैं इस डायग्राम में आ जाऊँ अपने, तो यहाँ पर ब्राउज़र के अंदर जो प्रोग्रामिंग है, जैसे कि इस पर क्लिक करो तो ये हो जाए, अगर आ, मैं माउस को होवर करूँ तो क्या हो, और ये सारी चीज़ें जावास्क्रिप्ट द्वारा लिखी जा सकती हैं। अगर मैं किसी एलिमेंट पे क्लिक करूँ तो एक नई विंडो खुले, किसी एलिमेंट पे अगर मैं क्लिक करूँ तो एक फॉर्म सबमिट हो जाए, वो सारी चीज़ें जावास्क्रिप्ट के थ्रू अचीव की जाती हैं। तो आप लॉजिक लिख सकते हैं, आप लॉजिक लिख सकते हैं, जैसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं किलोमीटर्स को माइल्स में, आप किलोग्राम्स को ग्राम्स में, पाउंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो सारी चीज़ें आप जावास्क्रिप्ट की मदद से कर सकते हैं, और आपके जो HTML के टैग्स हैं उसके अंदर के डेटा को आप चेंज कर सकते हैं जावास्क्रिप्ट की मदद से। देखेंगे आगे किस तरह करना है ये सब चीज़ें। और यहाँ पर जो आपकी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग है वो करने में जावास्क्रिप्ट मदद करता है। होप कि आप लोगों को HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का रोल समझ में आ गया होगा Web Development में। और ये जो वीडियो था एक इंट्रोडक्टरी वीडियो था। काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि ये तो बेसिक था और आप में से कई लोगों को आती होंगी ये चीज़ें, बट बहुत ही जल्दी मैं जो है इसको एडवांस लेवल पर लेके जाना चाहता हूँ। मैं आप लोगों को बताऊँगा कि किस तरह से वेबसाइट्स बनाई जाती हैं, और जिन लोगों को आता भी है उन लोगों को भी पता चलेगा कि वो कौन सी प्रैक्टिसेस हैं जो उन्हें यूज़ करनी चाहिए जो कि वो नहीं कर रहे थे। तो बने रहना आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ और इस सीरीज़ में मेरे साथ, और प्लेलिस्ट को ज़रूर से एक्सेस कर लेना अगर आप लोगों ने अभी तक प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है। ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आप लोगों से। डिस्क्रिप्शन में मैं प्लेलिस्ट को डाल दूंगा, जल्दी से जल्दी आप उस प्लेलिस्ट को ग्रैब कर लेना। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.